नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की video शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट indian एयरफोर्स की बैकबोन एयरक्राफ्ट यानी कि S U thirty M K I की तरफ से है। और अभी हमारे पास जितने भी मॉडर्न फाइटर जेट्स मौजूद हैं उन सभी में Sukhoi हमारे पास सबसे ज़्यादा मात्रा में मौजूद है। तो किसी भी जंग जैसे हालात में हम एस यू थर्टी के ऊपर सबसे ज़्यादा डिपेंडेंट रहने वाले हैं। ऐसे में इनका इफेक्टिव होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी भी है और ऐसा करने के लिए इनके पास ज़्यादा दूरी तक फायर करने वाले मिसाइल होना काफ़ी ज़रूरी है। वरना जिस तरीके से बालाकोट के बाद जब पाकिस्तानी एफ सिक्सटीन हमारे Sukhoi के ऊपर मिसाइल पर मिसाइल फायर करते जा रहे थे, लेकिन हम काउंटर अटैक नहीं कर पाए थे क्योंकि हमारे पास जो मिसाइल मौजूद थे उनकी रेंज ज़्यादा नहीं थे। तो उसके बाद indian एयरफोर्स की तरफ से वी वी आर रेंज को अपने साइड में वापस लाने के लिए Long range missile को एक्वायर करने का फैसला किया गया था और उसके बाद हमने रफाल और Meteor missile को एक्वायर किया था। लेकिन प्रॉब्लम ये कि अभी सिर्फ रफाल में ही Meteor missile को फायर किया जा सकता है, जो कि दुनिया भर की सबसे बेहतरीन वी वी आर missile में गिना जाता है और हमारे पास रफाल बस लिमिटेड नंबर में ही मौजूद है। तो इस वजह से indian एयरफोर्स की तरफ से Sukhoi में भी Meteor missile को इंटीग्रेट करने के लिए एम बी डी ए के साथ बातचीत करने की कोशिश की गई थी और 2018 में इनको एस यू थर्टी एम के में इंटीग्रेट करने के लिए एम बी डी ए को कहा गया था, लेकिन एम बी डी ए की तरफ से बात बताया गया था कि वो Meteor missile को किसी भी रशियन ओरिजिन रडार के साथ या इजरायली ओरिजिन रडार के साथ इंटीग्रेट करने की क्लियरेंस नहीं दे सकते, जिस वजह से अभी के लिए Sukhoi में Meteor missile को इंटीग्रेट करना संभव नहीं है। लेकिन किसी भी indian रडार के साथ एम बी डी ए की तरफ से Meteor missile को इंटीग्रेट करने का ऑप्शन रखा गया है, जिस वजह से indian एयरफोर्स की तरफ से फ्यूचर में Sukhoi में इन मिसाइल को इंटीग्रेट करने का प्लान किया जा रहा है। यानी कि जब हमारे Sukhois को सुपर Sukhoi स्टैंडर्ड में अपग्रेड कर दिया जाएगा तो उसमें उत्तम ऐसा रडार के एक मॉडिफाइड वेरिएंट को इंस्टॉल किया जाएगा, जो कि उत्तम मार्क थ्री रडार होने वाली है। उसके साथ Meteor missile को इंटीग्रेट किया जा सकेगा, जो कि indian एयरफोर्स के एग्जिस्टिंग Sukhoi को किसी भी मॉडर्न फाइटर जेट के साथ टक्कर लेने के लिए काबिल बना सकता है। यहाँ तक कि रफाल को भी Sukhoi वी आर फाइट में तब हरा सकता है, क्योंकि Sukhoi का रडार रफाल के रडार के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होने वाला है। 2025 तक Sukhoi की दो टेस्ट यूनिट में उत्तम ऐसा रडार की मार्क थ्री वर्जन को इंटीग्रेट करके टेस्ट करना भी शुरू किया जा रहा है, जिसके बाद हमारी एग्जिस्टिंग सभी Sukhoi में से लगभग 150 Sukhois को सुपर Sukhoi स्टैंडर्ड में अपग्रेड कर दिया जाएगा, जिसमें indian एयरफोर्स की तरफ से बाद में Meteor missile को भी इंटीग्रेट करने का प्लान किया जा रहा है। और अगर इसमें Meteor missile नहीं भी लगता है तभी हमको कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि अभी अस्त्र मार्क टू और मार्क थ्री दोनों मिसाइल Sukhoi के लिए डेवलप किया जा रहा है और ये दोनों ही मिसाइल जो है वो आने वाले पाँच से आठ साल के अंदर प्रोडक्शन में एंटर कर सकते हैं। और अभी अगर हम लोग Meteor missile को भी Sukhoi में इंटीग्रेट करना चाहेंगे तो तब भी 2025 के बाद उत्तम एसा रडार की मार्क थ्री वर्जन को Sukhoi में टेस्ट करके सभी 150 Sukhoi में इनको इंटीग्रेट करने के लिए हमको कम से कम 2028 से 30 तक का टाइम लग जाएगा और तब जाके हम इसमें Meteor missile को इंटीग्रेट कर पाएंगे और सेम टाइम पर हमारी खुद की दोनों अस्त्र सीरीज की मिसाइल जो है वो तैयार हो जाएंगे, जो कि Meteor missile की लगभग बराबरी कर पाएंगे। तो इस वजह से अगर Sukhoi में Meteor missile को हम लोग इंटीग्रेट नहीं भी करते तो हमको कोई बहुत ज़्यादा फर्क वहाँ पर नहीं पड़ने वाला है। अगला अपडेट भी एक BVR missile से रिलेटेड है और ये मिसाइल अभी भारत को भी ऑफर करने की बात सामने आई है। इस मिसाइल का नाम Sky Spear है, जिसका नाम ताइवान के एक सरफेस मिसाइल सिस्टम के साथ बिल्कुल सिमिलर है, लेकिन इसे अभी इसराइल की रफाल एडवांस सिस्टम की तरफ से डेवलप किया जा रहा है। ये एक BVR missile है और इसको खास करके अभी इसराइल की तरफ से यूनाइटेड स्टेट की एमराम वन ट्वेंटी डी, china की पी एल फिफ्टीन और यूरोपियन ओरिजिन Meteor missile की परफॉर्मेंस को मैच करने के लिए बनाया जा रहा है। इसे पहली बार अभी पेरिस एयर शो के दौरान डिस्प्ले किया गया था और अभी इसकी एक्चुअल रेंज पब्लिक नहीं किया गया, लेकिन इतना बताया जा रहा है कि इसको अभी दुनिया की सबसे बेहतरीन BVR missile या Long range BVR missile की परफॉर्मेंस को मैच करने के लिए डेवलप किया गया। अभी तक रफाल एडवांस सिस्टम के पास जो सबसे लंबी दूरी तक मार करने वाला मिसाइल था वो I-Derby E R missile था, जिसकी रेंज करीब 100 किलोमीटर से 110 किलोमीटर के आसपास की थी, जिसे हम लोग अस्त्र मार्क वन स्टैंडर्ड की मिसाइल के साथ कंपेयर कर सकते हैं। लेकिन अभी रफाल एडवांस सिस्टम की तरफ से बात बताया जा रहा है कि Sky Spear missile अब तक रफाल एडवांस सिस्टम की तरफ से डेवलप किए गए सबसे लॉन्ग रेंज तक स्ट्राइक करने वाला मिसाइल होने वाला है। इसके डिजाइन को अगर आप गौर से देखेंगे तो इसमें एक डुअल टेल फिन कॉन्फ़िगरेशन को देखा जा सकता है, जो कि कंपनी के क्लेम के मुताबिक मिसाइल को बेहतर मैन्यूवरेबिलिटी को प्रोवाइड करने वाला है। और नॉर्मली इस तरीके की कॉन्फ़िगरेशन हमको सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम में इस्तेमाल होने वाली मिसाइल में देखने को मिलता है। अब इस मिसाइल में पहली बार रफाल एडवांस सिस्टम की तरफ से एक थ्री पल्स रॉकेट मोटर को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। अभी तक आप सभी ने डुअल पल्स रॉकेट मोटर का नाम सुने होंगे और रैमजेट मोटर का नाम सुना होगा, लेकिन इसमें रफाल की तरफ से थ्री पल्स रॉकेट मोटर का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें से जो पहला फेज होगा वो मिसाइल को इनिशियल बूस्ट करने में मदद करेगा, सेकंड फेज में स्पीड को सस्टेन करने में मदद करेगा और थर्ड फेज में ये टर्मिनल वेलोसिटी को मेंटेन करने में मिसाइल को मदद करेगा, यानी कि पूरी पाथ के दौरान मिसाइल को एक स्टेडी स्पीड को मेंटेन करने में मदद करेंगे। अब नॉर्मली यूनाइटेड स्टेट की एमराम डी या पी एल फिफ्टीन जैसे मिसाइल की बात करें तो इसमें डुअल पल्स मोटर का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि इनिशियल मिसाइल को बूस्ट करने के बाद कुछ समय तक मिसाइल गेन किए गए स्पीड की मदद से ट्रैवल करता है और फिर से सेकेंड स्टेज का बूस्टर एक्टिव होता है, जो कि अगेन मिसाइल को स्पीड को गेन करने में मदद करता है। और इसी वजह से सिंगल पल्स मोटर के मुकाबले डुअल पल्स मोटर वाले मिसाइल की रेंज काफ़ी ज़्यादा होता है, साथ ही इनकी हिट रेशियो भी काफ़ी बेहतर होता है, क्योंकि इनके पास एनर्जी अच्छा खासा रहता है, जिस वजह से ये टर्मिनल फेज में जाके अपने टारगेट को हिट कर पाते हैं। वहीं पर Meteor missile की बात करें तो इसमें रैमजेट मोटर का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि एंटायर पाथ के दौरान एक स्टेडी स्पीड को मेंटेन करने में मिसाइल को मदद करता है और ये मिसाइल की पूरी पाथ के दौरान कभी भी बंद नहीं होता है, जिस वजह से इसकी hit ratio no escape zone सबसे ज़्यादा होता है।
क्योंकि इसकी पूरी रेंज के दौरान मिसाइल का मोटर चलता रहता है, जो, जो कि एक रेगुलर स्पीड को वहाँ पे प्रोवाइड करता रहता है और थ्रस्ट को प्रोवाइड करता रहता है। अब दिक्कत ये है कि रैमजेट मिसाइल थोड़े महंगे पड़ जाते हैं और इकोनॉमिकल नहीं होते हैं, जिस वजह से रफाल एडवांस सिस्टम की तरफ से भी एक तीन पल्स वाला बूस्टर सेक्शन को डेवलप किया गया, जो कि रैमजेट मिसाइल की तरह लॉन्ग रेंज को प्रोवाइड करने के साथ साथ इकोनॉमिकल भी होने वाला है, ऐसा कंपनी की तरफ से क्लेम किया जा रहा है। फिलहाल इसको अभी भारत को भी ऑफर करने की बात सामने आई थी, जिसमें तेजस से लेके इसको Sukhoi में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। और जो भी अभी रफाल एडवांस सिस्टम की I-Derby E R series की या डर्बी सीरीज के मिसाइल का इस्तेमाल करें, उन सभी को भी Sky Spear missile को ऑफर किया जाएगा। अगला अपडेट अर्जुन टैंक को लेकर। अर्जुन टैंक की बात करें तो इसके डेवलपमेंट के दौरान इसको कई बार क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा था, खास करके इसकी वेट की वजह से इसको क्रिटिसाइज किया जाता है और इसी वजह से indian आर्मी में भी इसको ज़्यादा मात्रा में इंडक्ट नहीं किया गया और इनिशियल ऑर्डर के बाद इसकी फॉलोन ऑर्डर को भी काफ़ी दिनों तक पेंडिंग रखा गया था। लेकिन फाइनली 2021 में गवर्नमेंट की तरफ से अर्जुन एम के वन टैंक को खरीदने का फैसला किया गया था, जिसमें 118 नए अर्जुन एम के वन टैंक को indian आर्मी में इंडक्ट करने का फैसला किया गया है। अब ये टैंक्स अपनी प्रीवियस वेरिएंट के मुकाबले काफ़ी बेहतर होने वाले और इसमें लगभग 72 नए अपग्रेड किए गए थे। अभी आर्मी की तरफ से इन टैंक्स को खरीदने के लिए जो ऑर्डर को प्लेस किया गया था, इसकी कीमत करीब 7,523 करोड़ का था और इसमें जो टैंक्स बनाए जाने वाले थे इनको हमारी चेन्नई की हैवी व्हीकल फैक्ट्री की तरफ से मैन्युफैक्चर किया जाएगा। अब अर्जुन टैंक की जो सबसे खास बात है वो इसका आर्मर सेक्शन है और आप सभी शायद जानते होंगे कि अर्जुन टैंक्स में जो आर्मर का इस्तेमाल होता है वो भारत की तरफ से इंडिजिनसली डेवलप किया गया एक आर्मर है जिसका नाम कांचन आर्मर है, जो कि काफ़ी बेहतरीन बैलिस्टिक प्रोटेक्शन को प्रोवाइड करता है। यहाँ तक कि पॉइंट ब्लैंक रेंज से भी अगर इसके ऊपर 125 mm की F E F S D S ammunition से फायर किया जाता है तब भी ये आर्मर को पेनिट्रेट नहीं कर सकता है और इसको कई बार लाइव फायरिंग करके टेस्ट भी किया गया था। अभी इन आर्मर सेक्शन को अर्जुन एम के वन टैंक्स में भी इस्तेमाल किया जाएगा और पहले के मुकाबले इनको अभी कई और गुना बेहतर किया जा चुका है। लेकिन अभी इनको मैन्युफैक्चर करने के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट था उसको मिश्र धातु निगम लिमिटेड यानी कि मिधानी को दिया जा रहा है और आमतौर पर जितने भी मेटल या कंपोजिट रिलेटेड सिस्टम्स होते हैं उन सभी को मिश्र धातु निगम लिमिटेड की तरफ से मैन्युफैक्चर किया जाता है। और अभी इन सभी 118 अर्जुन टैंक की प्रोडक्शन होने तक जितने भी आर्मर सेक्शन की जरूरत पड़ेगी उन सभी को अभी मिश्र धातु निगम लिमिटेड की तरफ से सप्लाई किया जाएगा। अगला अपडेट indian नेवी की तरफ से, और अभी हम indian नेवी की फ्यूचर वेसल्स के बारे में बात करने वाले हैं और उसमें खास करके इस्तेमाल होने वाली प्रोपल्सन सिस्टम के बारे में बात करने वाले हैं। अभी के लिए दिन ब दिन जो नेवल वेसल्स होते हैं उनकी प्रोपल्सन सिस्टम को अभी मॉडर्न किया जा रहा है और जो नॉर्मल प्रोपेलर वाला सिस्टम था वो काफ़ी पुराना और काफ़ी आउटडेटेड होने लगा है, जिस वजह से बेहतर स्पीड और लो एक्यूस्टिक नॉइज लेवल को मेंटेन करने के लिए अभी वेसल्स में वाटर जेट प्रोपल्सन सिस्टम का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब फिलहाल हमारे पास वाटर जेट प्रोपल्सन सिस्टम की टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं है और इसी वजह से अभी नेवल डिज़ाइन ब्यूरो की तरफ से ऐसी टेक्नोलॉजी को कहीं से हासिल करने की कोशिश किया जा रहा है, फिर इसको खुद से डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा है। और अभी बताया जा रहा है कि हमारी मेजर शिपयार्ड GRSE की तरफ से फिनलैंड की कॉन्ग्सबर्ग मैरीटाइम के साथ एक एमओयू को साइन किया गया, जो कि 16 जून को साइन किया गया था, जिसके चलते अब ये जॉइंटली भारत में वाटर जेट प्रोपल्सन सिस्टम को मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, जिनको आगे चल के हमारे नेवल वेसल से लेके कोस्ट गार्ड की शिप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इनको लेकर जब एक एग्रीमेंट को साइन किया गया तो उस वक्त वहाँ पर indian नेवी, GRSE और कॉन्ग्सबर्ग मैरीटाइम की सभी हायर ऑफिसर मौजूद थे और बताया जा रहा है कि अब से जॉइंटली वो भारत में ही वाटर जेट प्रोपल्सन सिस्टम को मैन्युफैक्चर करने वाले, जो कि करीब 3.5 मेगावाट क्लास की प्रोपल्सन सिस्टम होने वाली है। इसके अलावा अभी GRSE की तरफ से रोल्स रॉयस के साथ मिलकर भी एक एमओयू को साइन किया गया था, जिसमें GRSE की तरफ से अभी मरीन इंजन्स को भी भारत में बनाने की कोशिश किया जा रहा है और इससे हम हमारी मरीन इंजन्स की सेक्टर में भी आत्मनिर्भर हो पाएंगे। अगला अपडेट HAL की तरफ से भी डेवलप किए जा रहे हैं indian मल्टी रोल हेलीकॉप्टर को लेके। इसके बारे में एक या दो दिन पहले ही मैंने आप सभी को बताया था कि अभी HAL की तरफ से एक कॉन्सोर्टियम को बनाने की कोशिश किया जा रहा है, जिसमें दो मेजर indian प्राइवेट कंपनी को शामिल किया जाएगा, जो कि indian मल्टी रोल हेलीकॉप्टर की प्रोडक्शन, मेंटेनेंस, स्पेयर पार्ट और सर्विस रिलेटेड इशू को देखने वाले हैं और HAL बस इसमें एक गवर्निंग बॉडी की तरह काम करेगा। अब जब तक कॉन्सोर्टियम को फॉर्म नहीं किया जाता है तब तक HAL की तरफ से अपने तरफ से इसके डेवलपमेंट को जारी रखा जाएगा। फिलहाल indian मल्टी रोल हेलीकॉप्टर को डेवलप करने के लिए जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो इसके लिए एक सुइटेबल इंजन को डेवलप करना है, क्योंकि एविनिक्स तो पहले से हमारे पास मौजूद है और जो एयरफ्रेम है उसको हम आसानी से बना सकते हैं, जिसके लिए सभी सिस्टम हमारे पास पहले से ही मौजूद है, लेकिन जो हेलीकॉप्टर इंजन है वो हमारे पास नहीं है और हम ज़्यादातर इसके लिए सफरान के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। और हमारे जितने भी हेलीकॉप्टर है जिनको HAL की तरफ से बनाया गया उन सभी में सफरान के इंजन का इस्तेमाल किया जाता है और अभी indian मल्टी रोल हेलीकॉप्टर में भी सफरान के इंजन का इस्तेमाल किया जाने वाला है। लेकिन फ़र्क इतना होगा कि इस बार सफरान के साथ HAL की तरफ से एक इंजन को को डेवलप करने का प्लान किया जा रहा है, जिसके लिए अभी सफरान के साथ HAL की तरफ से लगभग सभी नेगोशिएशन को कंप्लीट किया चुका है। अब इस इंजन को फ्रांस में ही बनाया जाने वाला है, लेकिन इसमें HAL और सफरान जॉइंटली काम करने वाला है और इसमें भारत को इस नए इंजन की TOD के साथ साथ इसकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट भी मिलने वाली है, जिस वजह से indian मल्टी रोल हेलीकॉप्टर में जो इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा वो कंप्लीटली एक indian ओरिजिन इंजन होगा और उस इंजन के ऊपर हमारा पूरा हक रहेगा और इसके डिजाइन से लेकर मैन्युफैक्चरिंग तक सभी के ऊपर हमारा अधिकार रहेगा। अगला अपडेट के नाइन वज्र टी गन्स को लेके। पता है इस गन में बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है और इसका नाम ही सही नहीं है। के नाइन वज्र टी, पहले तो शिफ्ट दबाकर के लिखो, फिर नाइन लिखो, फिर हाइपेन देकर फिर से शिफ्ट दबाकर वी लिखो, फिर अंत में हाइपेन देकर शिफ्ट दबाकर टी लिखो। स्क्रिप्ट लिखने में बहुत दिक्कत होता है और पढ़ने में भी बहुत ही दिक्कत होता है और सुनने में भी थोड़ा अजीब ही लगता है। जैसे LCH का नाम प्रचंड रख दिया गया, इसका भी वैसा ही कुछ नाम रख देते तो बहुत ही बढ़िया होता, खाली वज्र ही रख देते तब भी बढ़िया होता, पढ़ने में भी आसान होता और सुनने में भी अच्छा लगता। लेकिन जो भी है गन बढ़िया है और इसी वजह से अभी indian आर्मी की तरफ से इसकी एडिशनल ऑर्डर को करने का प्लान किया जा रहा है। इनिशियली इसे सौ गन को खरीदने का प्लान किया गया था, लेकिन अभी एडिशनल दो बैच में दो सौ नए गन को खरीदने का फैसला किया जा रहा है। इसको लेके अभी एल की तरफ से आर्मी के साथ बातचीत करना शुरू किया जा रहा है, क्योंकि अभी जो एडिशनल बैच में गन्स को खरीदा जाने वाला है इनको खास करके हाई अल्टीट्यूड रीजन में ऑपरेट करने के लिए खरीदा जाएगा और इसमें कई सारे मॉडिफिकेशन करने की बात की गई है। अब इनिशियल बैच में जिन गन को खरीदा गया था उनको डेजर्ट कंडीशन में ऑपरेट करने के लिए खरीदा गया था, लेकिन अभी जिन गन्स को खरीदने का प्लान किया जा रहा है इनको हम लद्दाख में ऑपरेट करने वाले हैं। अब china के साथ जब हमारा फेसअप हुआ था तो उस दौरान इन गन्स को लद्दाख में भी डिप्लॉय किया गया था और एक काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्म किए थे, लेकिन खास करके हाई एल्टीट्यूड रीजन में और कोल्ड वेदर कंडीशन में ऑपरेट करने के लिए इनकी फ्यूल सिस्टम में और फ्यूल पंप में कुछ मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत है और इसकी इंजन को ही मॉडिफाई करने की ज़रूरत है ताकि ये आसानी से सब जीरो टेम्परेचर में स्टार्ट हो सके। अब जैसे कि जो इनिशियल बैच था इसको डेजर्ट कंडीशन में ऑपरेट करने का प्लान किया गया तो उनको उसी हिसाब से मॉडिफाई किया गया था। अब हालांकि हम मजबूरी में आके इनको लद्दाख में ऑपरेट कर रहे थे, लेकिन फ्यूचर में इनको वेस्टर्न बॉर्डर में ही शिफ्ट कर दिया जाएगा और हिमालयन रीजन में ऑपरेट करने के लिए अभी 200 नए के नाइन वज्र टी गन्स को खरीदा जाएगा, जो कि खास करके हाई एल्टीट्यूड रीजन में ऑपरेट करने के लिए मॉडिफाई किए जाएंगे। और, और कुल मिलाकर हमारे आर्म फोर्सेस में ऐसे करीब 300 गन को इंडक्ट करने का प्लान किया जा रहा है। अगला अपडेट AMCA की तरफ से है। अब फिलहाल AMCA की बात करें तो AMCA कब तक बनकर तैयार होगा इस पर अभी डिबेट करना बेकार है, क्योंकि 2030 से पहले तैयार नहीं हो सकता है। लेकिन इसी बीच एच की तरफ से और एडी की तरफ से इसके लिए ज़रूरी सारे सब सिस्टम को बनाने की कोशिश किया जा रहा है। अब जैसे कि AMCA एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर होने वाला है तो इसमें जो रिफ्यूलिंग प्रॉब का इस्तेमाल किया जाएगा वो एक फिक्स्ड रिफ्यूलिंग प्रॉब ना हो के रिट्रैकेबल सिस्टम होने वाला है, क्योंकि फिक्स्ड होने से हमेशा बाहर ही रहेगा, जिस वजह से एयरक्राफ्ट का जो आरसीएस होगा वह काफ़ी बढ़ जाएगा। और इसी वजह से AMCA में एफ थर्टी फाइव की तरह एक रिट्रैकेबल प्रॉब को इस्तेमाल करने का फैसला किया जा रहा है। अभी के लिए डीआरडीओ की तरफ से AMCA के लिए एक ऐसे ही प्रॉब को बनाने के लिए आरएफआई को इशू किया जा रहा है, जिसमें हमारे प्राइवेट सेक्टर कंपनी भी शामिल हो सकते हैं और इसमें बड़े-बड़े कंपनियों से लेकर छोटे एमएसएमई कंपनी भी शामिल हो सकते हैं। इसको लेकर डीआरडीओ की तरफ से जो डाटा को पब्लिक किया जा रहा है, यानी कि ओवरऑल एक इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है कि AMCA की जो रिफ्यूलिंग प्रॉब होगा उसे AMCA की फ्रंट फ्यूजलाज सेक्शन की टॉप पोर्शन में और नोज सेक्शन के ठीक पीछे एग्जैक्टली बताया जाए तो स्टेशन 2 से लेकर स्टेशन 3 के बीच इंस्टॉल किया जाएगा। इसे डेवलप करने के लिए कई सब सिस्टम की जरूरत पड़ने वाली है, जिसमें पहला तो एक रिफ्यूलिंग नोजल होने वाला है, दूसरा वीक लिंक, एक हाइड्रोलिक मोटर जो कि इसकी एक्सटेंशन और रिट्रैक्शन का मैकेनिज्म को काम करने में मदद करने वाला है, एक प्रोब लाइट जो कि इसकी टिप में मौजूद रहेगा। इन सभी सिस्टम को डेवलप करने के लिए अभी डीआरडीओ की तरफ से हमारी प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को अपने अपनी प्रपोजल को सबमिट करने के लिए कहा जा रहा है, क्योंकि आखिरी में मैन्युफैक्चरिंग तो कंपनी करने वाले हैं, डीआरडीओ का काम बस यहाँ पे डेवलप करना है। तो डीआरडीओ इसमें पहले से कंपनियों को इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहा है ताकि इस प्रोसेस को थोड़ा स्पीड अप किया जा सके। अभी के लिए हमारे जितने भी इंडिजिनस एयरक्राफ्ट मौजूद है, चाहे वो तेजस हो जाए, तेजस एम के वन हो जाए या तेजस एम के टू भी हो जाए, इन सभी में जिन रिफ्यूलिंग प्रॉब का इस्तेमाल होता है या फिर होने वाले, वो सभी इंपोर्टेड सिस्टम होने वाले जिनको कोभाम की तरफ से सप्लाई किया जाता है। लेकिन AMCA में एक इंडिजिनस सिस्टम का इस्तेमाल करने का प्लान किया जा रहा है, जिस वजह से अभी से इसको डेवलप करना शुरू किया जा रहा है।
अगला अपडेट भारत, china और यूनाइटेड स्टेट की तरफ से। आप सभी जानते हैं कि भारत, यूएस और china, इनमें से china के साथ भारत और यूएस दोनों का नहीं बनता है। और जब से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में china के साथ भारत का फेसअप हुआ था, तब से लेकर आज तक भारत की तरफ से china के साथ कोई भी जॉइंट एक्सरसाइज को करने की कोशिश नहीं किया गया। लेकिन अभी पहली बार भारत, china, यूनाइटेड स्टेट एक साथ एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करने वाले। ये एक्सरसाइज अभी मंगोलिया में हो रही है और इसमें मंगोलिया भी पार्टिसिपेट कर रहा है। इस एक्सरसाइज का नाम खान क्वेस्ट और इसमें भारत, यूनाइटेड स्टेट और china की तरफ से ट्रूप्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसके अलावा अभी और भी कई देश इसमें शामिल होने की बात सामने आई है। इसमें खास करके काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन और पीस कीपिंग मिशन को कंडक्ट किया जाने वाला है और इसमें पार्टिसिपेट करने वाले देश एक दूसरे की मिलिट्री के साथ अपने रिलेशन को बेहतर करने की कोशिश करने वाले। भले ही इस एक्सरसाइज में 20 अलग अलग देश शामिल है, लेकिन पूरे एक्सरसाइज में भारत, यूनाइटेड स्टेट और china का नाम सबसे ज़्यादा आ रहा है, क्योंकि अभी इन तीनों देशों के बीच सबसे ज़्यादा टेंशन चल रहा है। इसमें मंगोलिया की तरफ से न्यूट्रल लेकर बस इस एक्सरसाइज को करने के लिए एक प्लेटफॉर्म को प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसमें ये सभी देश यूनाइटेड नेशन के मैंडेट के हिसाब से एक्सरसाइज को कंडक्ट कर रहे हैं। ये एक्सरसाइज अभी लगभग चौदह दिनों तक चलने वाली है और इसे लगभग 1948 से कंडक्ट किया जा रहा है। अब वक्त आ गया एक पिछले video में पूछे गए सवाल का जवाब देने का। पिछले video में मैंने आप सभी से पूछा था कि हमारी जो रुस्तम टू यूएवी जिसको डीआरडीओ की तरफ से भी डेवलप किया गया, इसको किस देश की यूएवी के डिजाइन से इंस्पायर होकर डेवलप किया गया था। इसका सही जवाब इसराइल है और आप सभी में से बहुत सारे लोगों ने इसका सही जवाब दिया था। अब वक्त आ गया आज के सवाल का। आज के सवाल जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिनको भी इसका सही जवाब पता होगा तो आप कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।